आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, हमें STATEMENT-1 में क्या दे रखा है कि इंटीग्रेशन 0 से 2 जी आई एफ यानी greatest integer function of x plus G I F x plus G I F x का टोटल का जी आई एफ मतलब ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन टोटल का D x equal to 3 है। ठीक है, ये होगा या नहीं ये अपन चेक करेंगे नेक्स्ट स्टेप में। ठीक है, और STATEMENT-2 में हमारा क्या दिया हुआ है कि अगर इंटीग्रेशन ए से बी करें एफ एक्स डी एक्स का तो वो होता है इंटीग्रेशन ए से बी एफ ऑफ एक्स को मैं लिख सकता हूँ इन दोनों का सम अपर लिमिट और लोअर लिमिट का और माइनस एक्स डी एक्स। ठीक है, तो ये हमारी जो सेकंड स्टेटमेंट लिखी हुई है वो बिल्कुल सही है क्योंकि ये हमारी इंटीग्रेशन की प्रॉपर्टी ही होती है। ठीक है, कि एफ एक्स को अपन एक्स को रिप्लेस कर सकते हैं बी प्लस ए यानी कि इनके सम से और माइनस एक्स से। ठीक है, ऐसे रिप्लेस अपन डेफिनेट इंटीग्रल की ये प्रॉपर्टी ही होती है। ठीक है, तो ये तो बिल्कुल सही बात है सेकेंड स्टेटमेंट। और फर्स्ट स्टेटमेंट को अपन देखते हैं कि ये क्या है। ठीक है, तो फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पे लिखा हुआ है जो है वो है इंटीग्रेशन, वो क्या लिखी हुई है, वो लिखी हुई है इंटीग्रेशन 0 से 2, ठीक है, G I F of x plus G I F of x plus G I F x, ठीक है, और ये टोटल का जी आई एफ डी एक्स यही लिखी हुई है। ठीक है, अब देखो इसको मैं एक फॉर्मूले से समझाना चाहूँगा। सबसे पहले एक फॉर्मूला हमारा जी आई एफ में होता है। ठीक है, फॉर्मूला ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन में क्या होता है कि अगर x माइनस ए हो, ठीक है, और जी आई एफ हो, ठीक है, तो इसको अपन लिख सकते हैं क्या, G I F of x minus A, जहाँ पे ए बिलोंग करता है इंटीजर को। कैसे, देखो अगर ए हमारा इंटीजर है तो उसका जो जी आई एफ होगा, ठीक है, उसका जो जी आई एफ होगा वो तो खुद ही वही इंटीजर हो जाएगा। ठीक है, यानी ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन जो हमारा इंटीजर का होता है वो तो खुद ही होता है। ठीक है, तो ये हमारा इसको जी आई एफ अगर मैं इसको लूँ भी तो भी हमारा ए ही आने वाला है, तो उसको मैं जी आई एफ हटा के लिखता हूँ, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि G I F of x minus A, ठीक है, जहाँ पे ए हमारा इंटीजर से बिलोंग करता है, ये कंडीशन मस्ट है कि इंटीजर से बिलोंग करना चाहिए। अब इसी फार्मूले का यूज़ करके अपन इस क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले देखो ये प्रॉपर्टी हमें पता है डेफिनेट इंटीग्रेशन में, ठीक है, तो इस प्रॉपर्टी को यहाँ पे यूज कर देता हूँ। ठीक है, तो इस प्रॉपर्टी को जब यूज करूंगा तो क्या हो जाएगा, ये, ये हमारा हो जाएगा बेसिकली ये हो जाएगा इंटीग्रेशन जो हो जाएगा वो हो जाएगा 0 से 2, और यहाँ पे x की जगह पे मैं क्या करूंगा 0 plus two minus x that is two minus x, तो ये बना बन जाएगा टू माइनस एक्स, ठीक है, प्लस ये हो जाएगा two minus x plus two minus x का जी आई एफ, और ये टोटल का जी आई एफ और ये फिर whole G I F D x. Okay, अब देखो अगर मैं इसको यहाँ पे लिखूं तो ये हमारा क्या है 0 से 2, ये तो है मेरा टू माइनस एक्स प्लस ये है two minus x G I F plus ये जो टू माइनस एक्स लिखा हुआ है, उसको प्रॉपर्टी से यूज़ कर दो ये वाली प्रॉपर्टी से। अगर ए इंटीजर होता है तो उसको अपन अलग कर लेते हैं जी I F से, ठीक है? सिमिलरली यहाँ पे देखो टू इंटीजर है तो उसको जी I F से अलग कर दो तो ये क्या बन जाएगा? Two minus of G I F x बन जाएगा। इसका होल जी I F दिया हुआ है हमें डी एक्स ओके अब देखो इसको और यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में क्या तोड़ के लिख सकता हूँ? ज़ीरो से टू और ये तो मेरा टू माइनस एक्स का जी I F था ही, और ये भी टू माइनस एक्स का जो जी I F था, इसको मैं क्या लिख दूँ? इसको मैं देखो यहाँ पे लिखूँगा two plus two that is four ठीक है? तो ये बन जाएगा फोर और ये माइनस माइनस कॉमन ले लो तो ये अंदर में बन गया एक्स ठीक है? ये एक्स हो जाएगा और ये minus of G I F of x हो जाएगा, ओके? और ये होल तो ये होल जी I F हो जाएगा और इसका फिर होल से जी I F था, ओके? डी एक्स अब देखो, इसके बाद अगर मैं तोड़ू फिर से तो ये ज़ीरो से टू, ठीक है? और ये हमारा क्या लिखा हुआ है? अगर मैं इस जी I F को तोड़ूं तो ये जो फोर है हमारा, वो फिर से हमारा इंटीजर है तो फोर में जी I F लगेगा नहीं, सिर्फ़ इस वाले में जी I F लगेगा तो ये हमारा बन जाएगा G I F of minus two minus x plus यहाँ पे फोर को अपन अलग कर लेते हैं, क्योंकि उसमें जी I F नहीं लगेगा, उसको अलग कर सकते हैं अपन, क्योंकि वो इंटीजर है, ठीक है। अब ये क्या बचा? ये बचा मेरा माइनस ऑफ़ इसका जी I F total का तो इस टोटल का जी I F क्या हो जाएगा? X minus G I F of x और इस टोटल का जी I F और ये पहले से जी I F था ना डी एक्स ठीक है। अब फिर से नेक्स्ट स्टेप में इसको आराम से समझो तो ये हमारा क्या लिखा हुआ है? ज़ीरो से टू, ठीक है। और ये देखो टू प्लस फोर क्या हो जाएगा? सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये लिखा हुआ है six minus x minus of G I F x minus G I F x, ठीक है। और ये टोटल का जी I F और ये whole G I F D x, यही लिखा हुआ है। अब देखो यहाँ पे यहाँ पे अगर मैं करूँ तो ज़ीरो से टू और ये क्या हो जाएगा? सिक्स सिक्स हमारा देखो फिर से क्या है? सिक्स हमारा एक इंटीजर है ना तो इस जी I F इस जो होल वाले जी I F मतलब बड़ा वाला जो जी I F है, उसमें से सिक्स को अपन अलग कर सकते हैं। तो मैं इसको अलग कर सकता हूँ क्योंकि सिक्स हमारा इंटीजर है और फिर अंदर में क्या लिखा हुआ है? अंदर में माइनस कॉमन ले लो टोटल से, ठीक है? ये टोटल का जी I F बन जाएगा ना, ठीक है? तो इस टोटल का जब जी I F बनेगा तो अंदर में क्या बचेगा? माइनस कॉमन लेने के बाद ये बचेगा मेरा जी I F of ठीक है? G I F of x plus G I F of x plus ये जी I F x ठीक है? तो ये हमारा हो जाएगा दिस और इस टोटल का हमें इंटीग्रेशन करना है डी एक्स ओके तो ये हमारा आई चला आ रहा था ओके अब देखो अगर मैं स्प्लिट कर दूँ इसको इसको दो इंटीग्रेशन में स्प्लिट कर दो ज़ीरो से टू Six d x minus of ये क्या लिखा हुआ है? ज़ीरो से two g I f of x plus g I f of x plus g I f of x का होल जी I F, ठीक है, डी एक्स लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये देखो, ये बेसिकली हमारा आई चला रहा था ना, और ये जो टोटल टर्म है ना, ये भी हमारा आई ही है, क्योंकि ये हमारा आई के इक्वल था। देखो हमने आई को यही लेके चला था, ठीक है, तो ये हमारा आई के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखो ये मेरा माइनस आई लिखा हुआ है, तो माइनस आई को इधर ले आओ तो क्या बन गया, टू आई, ओके। तो टू आई इक्वल टू क्या आ गया, ये टू आई इक्वल टू आ रहा जीरो से टू, सिक्स बाहर ले लो और डी एक्स आ गया, ओके। इसको सॉल्व कर लो तो ये क्या हो जाएगा, सिक्स टाइम्स डी एक्स का इंटीग्रेशन एक्स होता है, ठीक है, तो एक्स लिमिट हमारी जीरो से टू, टू आई, इसको और सॉल्व करूँ तो ये क्या बन गया, ये बन गया हमारा आई इक्वल टू, देखो टू से इसको कैंसिल करो तो ये थ्री, तो I equal to three times यहाँ पे टू माइनस जीरो, ओके। तो देखो आई का वैल्यू क्या आ गया यहाँ से, आई का वैल्यू मेरा आ रहा सिक्स के इक्वल, ठीक है। तो आई जो हमारा है वो सिक्स के इक्वल आ गया, लेकिन देखो यहाँ पे आई का वैल्यू क्या दिया हुआ था, आई का वैल्यू हमें क्या दिया हुआ था, देखो क्वेश्चन में आई का वैल्यू थ्री के इक्वल दिया हुआ था, जो कि रॉन्ग है, ठीक है। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, देखो statement one is false, statement two is true, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट हो जाएगा, ओके। ये देखो STATEMENT-1 ट्रू बोला है, ये बिल्कुल गलत बात है। स्टेटमेंट इसमें क्या बोला है, वन को ट्रू, तो ये भी गलत है, ये भी वन को ट्रू बोला है, ये भी गलत है। Thanks.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।